Welcome to study 24 दोस्तों, एक नई भर्ती है बिहार बिहार में। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये एक संस्था है जिसके द्वारा संविदा के आधार पे भर्ती निकाली गई है, जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सारी जानकारियाँ दी गई हैं। तो यहाँ पे आप कैसे आवेदन करेंगे मैं आपको दिखा दूंगा, और इसमें वेतन वगैरह कितना मिलेगा ये भी मैं पहले सब कुछ दिखाने के बाद ही आपको ऑनलाइन कैसे करना है ये भी दिखाऊंगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पल पल के अपडेट्स के लिए चैनल से जुड़े रहें। ये जो संस्था है गरीबों को सहायता पहुंचाती है और जो स्वयं सहायता समूह वगैरह है वो बनवाती है, बैंकों में खाता खुलवाती है महिलाओं की, और जो स्वयं सहायता समूह है उनका सहायता किया जाता है। तो उसी के अंतर्गत आपका जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आपको भी सहायता करनी होती है। इसी के लिए जो पोस्ट वगैरह है मैं आपको दिखाऊंगा, सारा कुछ देख लीजिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे जब वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है आपको अप्लाई नाउ या फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन, दोनों में से कोई भी आपको टैप करना है। यहाँ पे टैप करते ही देखिए यहाँ नीचे आपको डिटेल आ जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है कौन कौन सा पद है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा गरीबी उन्मूलन अभियान कार्यालय, दादी जी लेन, बोरिंग रोड, पटना। संविदा चयन सूचना अनुदान संस्था के माध्यम से बिहार राज्य के 10 जिलों में परियोजना सफलता के बाद स्वरोजगार एवं महिला सशक्तिकरण के स्थापना हेतु महिला मंडल समूह संचालक के विरुद्ध संविदा के आधार पर विभिन्न भिन्न पदों पर चयन की जानी है। योग्य एवं अनुभवी अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। बाईस छः से ही ये आवेदन हो रहा है। तो देखिएगा कौन कौन से आपका पोस्ट है। जिला प्रबंधक यानी जिला कोऑर्डिनेटर है, ब्लॉक कोऑर्डिनेटर है, पर, प्रखंड प्रबंधक और मंडली मित्र और लोन मित्र, लोन सहायक मित्र जो है वो इसकी वैकेंसी होनी है। पदों की संख्या देख सकते हैं, जिला प्रबंधक में आपका 28 सीट है, प्रखंड प्रबंधक में आपका 434 सीटें हैं और मंडली मित्र में आपका चौहत्तर सौ इकहत्तर सीटें हैं और लोन मित्र के लिए चौहत्तर सौ इकहत्तर सीटें हैं, जिसमें पुरुष महिला पुरुष महिला आवेदन कर सकते हैं। जिला प्रबंधक और ब्लॉक कोऑर्डिनेटर के लिए महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं, लेकिन मंडली मित्र के लिए सिर्फ महिला ही आवेदन कर सकती है, ठीक है। और लोन मित्र के लिए सिर्फ पुरुष ही आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पचहत्तर सौ रुपये मासिक वेतन है जिला प्रबंधक के लिए और प्रखंड प्रबंधक के लिए पैंतालीस सौ रुपये मासिक वेतन दिया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दैनिक वेतन दिखाया गया है पाँच सौ से लेकर दो हज़ार रुपये वेतन दिखाया गया है यहाँ पे मंडली मित्र के लिए। और लोन मित्र के लिए भी 500 से 2000 रुपये प्रतिदिन के हिसाब से पैसा दिया जाता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लॉक कोड जिला प्रबंधक के लिए स्नातक या उसके समकक्ष होना चाहिए, या फिर देखिए प्रखंड प्रखंड प्रबंधक के लिए आप देख सकते हैं इंटर या उसके समकक्ष होना चाहिए। मंडली मित्र के लिए आप देख सकते हैं मैट्रिक या उसके समकक्ष होना चाहिए। लोन मित्र के लिए मैट्रिक या उसके समकक्ष होना चाहिए। चयन प्रक्रिया एग्जाम नहीं लिया जाएगा, अंकों के आधार पर होगा। देख सकते हैं संशोधित नोटिस मेधा सूची के आधार पर होगा चयन। ठीक है, तो पहले यहाँ पे कुछ इंटरव्यू वगैरह ली जाती थी, लेकिन अब उसे हटा दिया गया है। अब मेधा सूची के आधार पे चयन किया जा रहा है। तो उम्र 18 से 40 वर्ष होनी चाहिए, पुरुष महिला आवेदन कर सकते हैं दोनों। 22/6 से ये आवेदन शुरू हुई है, 21/7/2020 तक आप आवेदन कर सकते हैं और 10 अगस्त 2020 तक आपका मेरिट लिस्ट जो है मेधा सूची वो इसी वेबसाइट पे प्रकाशित कर दी जाएगी और वहीं से आपको चयन के बारे में पता चल जाएगा। समान अंक अगर दो अभ्यर्थी के रहते हैं तो जिनकी उम्र ज़्यादा होगी उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। ये जानकारी थी। अगर आपको और भी कुछ जानकारियाँ चाहिए तो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अब मैं आपको ऑनलाइन कैसे करना है ये भी दिखा देता हूँ। यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए दिखाई दे रहा होगा आपको अप्लाई नाउ। अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करते ही देखिए ये फॉर्म में आपको भरना होगा। देखिए फॉर्म के लिए यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा फिल अप द फॉर्म, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे क्या-क्या पूछा जा रहा है देख सकते हैं। यहाँ पे आपको भरना है अपना ज़िला, ब्लॉक और पंचायत। ठीक है, कौन से पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं तो ये आपको सेलेक्ट करना होगा। देख सकते हैं block manager, district manager, computer operator, मंडली मित्र, लोन मित्र, किसके लिए आप आवेदन करना चाहते हैं आवेदन कर सकते हैं। तो जो भी आपको लगे अच्छा उसे आवे, उसमें आवेदन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ब्लॉक सॉरी हाँ ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट मैनेजर सेलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर देता हूँ अपना ज़िला। ये देखिए जिस तरह से मैंने सेलेक्ट किया है उसी तरह से आप भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे नाम डालना है, फादर नेम, मदर नेम, जन्म तिथि डालना है। जन्म तिथि किस तरह से डालना है देखिएगा। जन्म तिथि सेलेक्ट कर ले, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे सेलेक्ट कर ले। पहले साल सेलेक्ट करें और उसके बाद महीना सेलेक्ट कर ले।
और उसके बाद डेट सेलेक्ट कर लें। ये डेट ऑफ बर्थ देखिए सेलेक्ट हो गया। इसी तरह से डेट ऑफ बर्थ जो है सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आप महिला हैं या पुरुष है, सेक्स को सेलेक्ट कर लें, अपना पूरा एड्रेस भर दें, वार्ड नंबर, स्टेट, सिटी जो भी है उसे भर दें। ये देखिए यहाँ पे आपको वार्ड नंबर, स्टेट, सिटी और पिन कोड डालना है। अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपको मैट्रिक का भर देना है, बोर्ड का नाम भरना है। यहाँ पे देख सकते हैं मैट्रिक का बोर्ड कौन सा था, कब पास किए, सेलेक्ट कर देना है। सब्जेक्ट कौन सा था, तो मैट्रिक में आपको क्या लिखना है, ऑल, ठीक है, ऑल सब्जेक्ट लिखिएगा। और परसेंटेज कितना है वो आपको लिखना होगा मैट्रिक में। और उसी प्रकार से इंटर का भी कौन सा बोर्ड था, कौन से साल पास किए, सब्जेक्ट में आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स जो भी है आपको डाल दीजिए और परसेंटेज यहाँ पे डाल देना है। और ग्रेजुएशन का अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो ग्रेजुएशन का बोर्ड डाल दीजिए, यूनिवर्सिटी का नाम डाल दीजिए, यूनिवर्सिटी और यहाँ पे कब पास किए हैं आपने ग्रेजुएशन वो डाल दीजिए, सब्जेक्ट कौन सा था, जो सब्जेक्ट था वो डाल दीजिए और ग्रेजुएशन में कितना मार्क्स था वो डाल दीजिए, ठीक है। अब मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, पैन या आधार नंबर डालना है या फिर वोटर आईडी का कार्ड नंबर डालना है। एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो डालिएगा या फिर कम से कम एक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि एक साल का अनुभव कम से कम चाहिए, आ, देना चाहिए फॉर्म में। अगर नहीं देंगे तो हो सकता है आपको पीछे कर दिया जाए, इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर नहीं है तो नहीं दीजिएगा, लेकिन अगर दे सकते हैं तो एक साल का कम से कम ज़रूर दीजिएगा। यहाँ पे आपको फ़ोटो सेलेक्ट करना है। फ़ोटो आपका 20 से 50 के बी का होना चाहिए। देखिए 20 से 50 के बी का पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए, उससे ज़्यादा या कम रहेगा तो आपका फ़ोटो अपलोड नहीं होगा। फिर सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा, ये भी आपका 10 से 30 के बी का फ़ोटो होना चाहिए सिग्नेचर का, ठीक है। इतना करने के बाद आपको लास्ट में यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सारा डिटेल ऊपर भरने के बाद आप देख सकते हैं एक्सपीरियंस में मैंने वन ईयर डाल दिया, हालांकि मेरे पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, फिर भी मैंने वन ईयर डाल दिया है। फ़ोटो सेलेक्ट करके डाल दिया है जो कि 20 के बी से 50 के बी के बीच का होना चाहिए। सिग्नेचर डाल दिया है। अब यहाँ पे जो लास्ट आपको दिखाई दे रहा है सबमिट, सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। पहले इस पे आपको आई डिक्लेयर डेट पे आपको टिक कर लेना है पहले, उसके बाद सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट कर लेते हैं। सबमिट करने के बाद आपको एक ये इस तरह का मैसेज मिलेगा। देखिए, your form detail has been submitted successfully, please proceed to the payment page. तो आपको कुछ पेमेंट करना है, शायद पेमेंट के बारे में पहले लिखा नहीं था। यहाँ पे देख सकते हैं आप पाँच सौ रुपये आपको पेमेंट करना है, पाँच सौ रुपये आपको पेमेंट करना है। कैसे करना है देखिए, यहाँ पे क्लिक करिएगा, पे नाउ पे क्लिक करते ही आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप अपना डिटेल डाल के पेमेंट कर सकते हैं।
ये थोड़ा सा देखिए ओपन हो रहा है, तो आप किस किस माध्यम से कर सकते हैं, तो आप कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, डेबिट कार्ड के माध्यम से, डेबिट कार्ड एटीएम पिन के माध्यम से, नेट बैंकिंग और यूपीआई जो आपका फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह वगैरह है, उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। वॉलेट से पेमेंट कर सकते हैं, पे लेटर से भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ डेबिट कार्ड से कैसे करना है, यानी आपका एटीएम कार्ड से कैसे करना है। यहाँ पे क्लिक करना है, मोबाइल नंबर डाल दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं डालना है तो खाली छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको यहाँ पे डालना होगा अपना कार्ड नंबर, उसका एक्सपायरी डेट डालना होगा, ठीक है। सीसीबी नंबर जो आपका एटीएम कार्ड के पीछे नंबर होता है, छः तीन अंकों का, वो आपको डालना होता है। यहाँ पे एटीएम कार्ड के पीछे में तीन तीन अंकों का एक कोड होता है, उसे डालना होता है सीसीबी में, ठीक है। सीसीबी में यहाँ पे डालना होगा। और नेम ऑन कार्ड, यानी जिनका एटीएम है उनका एटीएम कार्ड पे क्या नाम है वो लिखना है, बैंक का नाम, कौन से बैंक का एटीएम है वो डाल देना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालकर यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर लेना है, तो आपका जो है एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप आवेदन कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं पेमेंट नहीं कर रहा हूँ, पेमेंट मैं बाद में करूँगा, क्योंकि मैं मैं यहाँ पे जो दिया गया है पहले बताया नहीं गया था कि पाँच सौ रुपये पेमेंट लगेगा, ले तो अभी मेरे वॉलेट में उतना पैसा भी नहीं है कि मैं आप ये पेमेंट करके दिखा दूँ आपको। पेमेंट मैं बाद में करूँगा, एक दो दिन के बाद। तो चलिए तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आवेदन अगर आपको करना है तो ज़रूर करिएगा, अच्छा फॉर्म है, गरीबों को ये सहायता करती है और इसमें आप काम करके गरीबों का हेल्प भी कर सकते हैं और अपनी आमदनी को भी जारी रख सकते हैं। तो चलिए मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।